मस्जिद में भी जाएंगे हम दोनात सुनाएंगे अल्ला तेरा है एहसान तूने बढ़ा दी सब की शान आया है बन के महमान नूरे रमजान शब बरात और आमद महर रमजान के हवाले से दुबई मे एक रोहानी महफिल का निकाद समाज खातुन सौहलिया महमुद के जानिब से किया गया आप खाल ही में उम्रे की साधत हासिल करके आई हैं तकरीब में खावातिन के कसी रतादा शरीक हुई इस मौकब पर वतने अजीज और यूई की सालमियत और तरक्वी खुशाली के लिए खुससी दूआ की गई मिजबान के जानिब से तमाम महमानों को तहाइफ पेश किये गए और लजीज कानों से तवाजा की गई शुरुका में मौमगल मलिक नजमा इसान खजाला राशिद नजमी मुसरत शैनास खानम राहिला रजा सादिया और दिगर खवातिन शरीक हुई मारूफ सिंगा रोनाथ खान नजमी मुसरत ने प्रोड़ाम के मनाजबत से हम दो नाथ पेश की कैमरा टीम के साथ शबाना खान इमराथ नियूस दुबए मैं बेकरार था मेरा करार आप से है हुजूर मेरी होसाई बहार रार उसे है कहां वर्ज मदीना कहां ओ मेरी हस्ती जी सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया खैर मबारक और थैंकी सो मच कि आप मेरी इन्विटेशन पे आप आईं घर पे और क्या कहते हैं यह तकरीब इसलिए रखी थी कि आपको पता है कि जब आप उमरा करके आते हो तो आपकी एक एकसाइटमेंट होती है बहुत ज़्यादा कि आप सब के लिए तबरक माई जम जम खजूरें और जो तफ़े आप फ्रेंड्स के लिए लेके आते हो तो आप उनको उपनी खुशी से उनको दो आपकी एक चाहत होती है तो इसी तरह मेरे भी दिल में बहुत स्टार्टर्स भी पेश करेंगे आपको खाना भी खिलाएंगे और मैं खुद भी कुकिंग करती हूं वो शोग से चुर मेरा चैनल भी है सालहा फूद विलोग के नाम से तो फिर सब लोगों को शोग भी रहता था कि इसके हाथ का कुछ खाना है और देख से हैंगे ये ये बनाती है बहुत से ही फ्रेंड्स ने खाया वा था लेकिन बहुत से ही फ्रेंड्स जो के फस्टायम जिनकी मीटिंग ती यह दूर दूर तो हम मिलते थे लेकिन हमारी अशी कोई मुलागात नहीं थी तो इसके मैंने उन सब को इन्नाय किया था अपने को